Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now complete paper analysis तो हम करते हैं। आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक नई ट्रिक भी जो कि प्रीलिम्स 2021 और 2022 के लिए जो है रेलिवेंट रहेगी। मैप बेस्ड ट्रिक है, राइट। उसको हम लास्ट में डिस्कस करेंगे क्योंकि वर्ल्ड पेज की न्यूज़ है। उसके साथ साथ डेली के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं UPSC प्रीलिम्स और मेंस के लिए। हर एक जो न्यूज़ को एक नया सेक्शन हमने क्या ऐड किया है, हर एक न्यूज़ को इससे कैसे प्रीलिम्स से क्वेश्चन फ्रेम होगा और कैसे मेंस से क्वेश्चन फ्रेम होगा उसको डिस्कस करते हैं। दूसरा Monday to Friday answer writing भी हम करते हैं, राइट। तो डेली के बेसिस पे ये हम डेली का रूटीन रहता है। नाउ सबसे पहले ओवरऑल न्यूज़पेपर को देख लेना। आ, जो गुपकर अलायंस है, अलग अलग पार्टी जम्मू एंड कश्मीर की मिस्टर मोदी से मिलती है, क्या कहा वो डिस्कस करेंगे। फार्मर ने जो फोर्टी सिक्स्थ ईयर जो साल हो चुके हैं इमरजेंसी के, और जो तीन कानून लेके आया है सेंटर, उस पर अभी भी जो है आक्रोश जता रहे हैं, उसके लिए उन्होंने प्रोटेस्ट किया। पोक्सो एक्ट के अंदर ये क्या है और इसके चलते हुए एक पर्सन को बेल मिली अपनी भाई की शादी अटेंड करने के लिए, तो इसके रिगार्डिंग है। बट हम प्रीलिम्स में पोक्सो को जानेंगे और मेंस के लिए भी पोक्सो को जानेंगे। National highway authority of India ये अभी उड़ीसा को वेस्ट बंगाल से जोड़ने की बात कर रहा है, तो अभी उड़ीसा सरकार से इन्होंने परमिशन लेने की बात की है, राइट। एडिटोरियल डिस्कस करेंगे। आज के एडिटोरियल में जो आंसर राइटिंग होगी वो भी हम ऑलरेडी जो कर चुके हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। रूरल इंडिया की इकोनॉमी को कैसे इंप्रूव करेंगे वो डिस्कस करेंगे। इंडिया अफ्रीका की पॉलिसी को कैसे इंप्रूव करेंगे, और सबसे बड़ी बात है कि प्रिजनर ओवरक्राउडिंग हो रही है, ठीक है, प्रिजन में ओवरक्राउडिंग हो रही है, तो इसके क्या क्या, इससे कैसे क्वेश्चन, मेंस का कैसे क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है और इससे कैसे नोट्स बनाएंगे वो भी डिस्कस हम करने वाले हैं, राइट। एनसीबी के बारे में जानेंगे। वर्ल्ड लेवल में ब्लैक सी, देखो ब्लैक सी के बारे में आया है, तो यहाँ पर रशिया एक्यूज कर रहा है कि जो वॉरशिप कन्फ्रंटेशन हुई थी ब्रिटेन के बीच में, ब्रिटेन के साइड से, तो इसी से चलते हुए, हालांकि प्रीलिम्स और मेंस के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ऐसी समुद्र में ऐसी कन्फ्रंटेशन चलता रहता है, इंडिया, श्रीलंका, रशिया, ब्रिटेन, ठीक है। बट कहाँ हुई कन्फ्रंटेशन? ब्लैक सी में। तो ब्लैक सी से रिलेटेड कौन सी ऐसी कंट्रीज हैं जो ब्लैक सी को टच करती हैं, तो ऐसे बिल्कुल भी याद मत करो, इसके लिए मैं ट्रिक लेके आया हूँ। आज सभी जितने भी समुद्र हैं उनसे चलते हुए जो भी एडजेसेंट कंट्रीज़ हैं वो सब आपको पता चल जाएंगी UPSC प्रीलिम्स 2021-2022 के लिए, ठीक है। रिलायंस इन्वेस्ट करने वाला है पिछहत्तर हज़ार करोड़ रुपए नई एनर्जी में, ओके। रिन्यूएबल एनर्जी है, बैटरीज है, फोटोवोल्टिक सेल्स हैं, राइट। अगर आप सोशल मीडिया से कट भी हैं तो टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। ना यहाँ पर मिलता क्या है, देखिए डेली के बेसिस पर UPSC मेंस की तैयारी आपकी यहाँ पर फ्री में हो जाएगी, क्योंकि देखिए डेली के बेसिस पर एक क्वेश्चन दिया जाता है और जो क्वेश्चन दिया जाता है यूपीएससी मेंस का, अभी तो हमारी एथिक्स की केस स्टडी चल रही है, उसके साथ साथ जो भी हमारे जो पेड यूज़र है उनकी आंसर राइटिंग भी आपसे शेयर की जाती है। चाहे आप हिंदी माध्यम के हो चाहे आप अंग्रेजी माध्यम के हो, आपको जेन्युइन आंसर राइटिंग मिलती है और उनका मैं हार्ड वर्क आपसे फ्री में शेयर कर देता हूँ, ठीक है, जिससे कि आप भी आंसर राइटिंग कर सकते हैं वैसी, बट आपको आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी, डायरेक्ट सिर्फ देख के ही आंसर राइटिंग नहीं आएगी। ओके, बट अगर आप चाहते हैं आप भी हमारे साथ तैयारी करें अपने यूपीएससी की जर्नी को सक्सेस बनाने के लिए, तो हमारा ईयरली प्लान ज्वाइन कर सकते हैं, एक साल का फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। एक साल तक the Hindu के notes, daily answer writing, NCERT six to twelfth के नोट्स आपको मिल जाएंगे, फ़ोन गाइडेंस आपको मिलेगी। उसके साथ साथ ये सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है। अगर आप लेते हैं कॉम्बाइंड प्लान, तीनों प्लान एक साथ लेते हैं तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, लाइफ टाइम है प्लान। एक बार एक्सेस कर लिया उसके बाद एक्सेस करने की जरूरत नहीं है। एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज आपको लाइफ टाइम मिलेगी, सभी चैप्टर की चैप्टर वाइज टेस्ट मिलेगी डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ। यूपीएससी CSAT का वीडियो कोर्स मिलेगा, सोल वीडियोज़ आपको मिलेंगी प्लस पीडीएफ मिलेगी। एक बार इसमें हमने पूरी ट्रिक बताई है, ये कोर्स मेरे ही द्वारा फ्रेम किया गया है। तो आप तीनों प्लान को एक साथ लेते हैं नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, तो तीनों प्लान को एक साथ एक्सेस कर पाएंगे। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे, जहां पर सभी मटेरियल आप एक साथ एक्सेस कर पाएंगे। ना तो बात ये आती है कि देखिए पूरा न्यूज़पेपर होता है, डेली के सात आठ एडिटोरियल्स आते हैं, आपको ही डिसाइड करना है आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है। ऐसे ही फालतू में भी जो न्यूज़ आती है, बहुत सारे चैनल्स मैंने देखे हैं, ठीक है, कोई भी न्यूज़ करा देते हैं बट उससे आपको डायरेक्टली या इनडायरेक्टली फ़ायदा नहीं होता है, ठीक है। तो ट्राई ये करें जेन्युइन जो चैनल को है वो चूज़ करें, राइट। मैं किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि सभी हार्ड वर्क करते हैं, आप सबको पता है, बट आपको बेसिक डायरेक्शन, बेसिक अच्छी डायरेक्शन मिलनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके राइट, चलिए पहला जो न्यूज़ हम डिस्कस करते हैं, PM backs delimitation exercise grass root democracy in Jammu and Kashmir. आप सबको पता है अगस्त पाँच को 2019 में जम्मू एंड कश्मीर एक स्पेशल स्टेटस हुआ करता था, उसका अलग झंडा हुआ करता था, अलग संविधान हुआ करता था भारत से अलग, उसको दो यूनियन टेरिटरी में बदल दिया गया, लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर, राइट। अब जम्मू एंड कश्मीर जो राज्य था उसमें बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ भी होंगी फिर, जिन्होंने कई सालों से कई वर्षों से राज किया है जम्मू एंड कश्मीर में, जब से बना है कुछ साठ सत्तर सालों से। अब वहाँ के जो जो आपके नेता हैं, फारूक अब्दुल्ला हैं, महबूबा मुफ्ती हैं, ये सब, इन सब को अमित शाह ने, पीएम मोदी ने इनवाइट किया था नई दिल्ली में, जो कि मिल रहे हैं। देखिए पीएम मोदी ने बोला कि हम ग्रास रूट जो डेमोक्रेसी है उसको बहुत ज़्यादा बढ़ाएंगे, राइट, और सभी चौदह पॉलिटिकल लीडर्स अलग अलग पार्टी के नई दिल्ली में आए मिलने। ओके, अब यहाँ पर क्या बात की गई, यहाँ पर यह बात की गई कि मिस्टर मोदी और होम मिनिस्टर अमित शाह ने कि हम क्या करेंगे, जो कमिटमेंट है स्टेटहुड को रिस्टोर करने का, मतलब फिर से राज्य बनाएंगे अगर अच्छा डेवलपमेंट हुआ तो। ये उन्होंने बोला कि हम इसको कमिट करते हैं, बट अभी तो नहीं क्योंकि और ज़्यादा डेवलपमेंट की ज़रूरत है। पर आर्टिकल 370, बहुत सारी ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज़ भी आई थी जिन्होंने बोला कि आर्टिकल थ्री सत-, 370 को फिर से लाइए, ठीक है, ऐसे भी डिस्कशन हुए। बट क्या हमारे लिए ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है? बिल्कुल भी नहीं। क्या हमारे लिए मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है? बिल्कुल भी नहीं। सिर्फ जनरल, ये इससे क्वेश्चन ही नहीं पूछे जाएंगे आपसे, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। ये सिर्फ हमने गुपकर अलायंस क्या होता है, मैंने कहा श्रीनगर में एक रोड है गुपकर, और वहाँ पर सभी पॉलिटिकल पार्टीज मिली जो जम्मू एंड कश्मीर पहले राज्य में हुआ करती थी, और बोलती हैं कि 370 या हमारे लोगों को वैसा ही अधिकार मिलना चाहिए जैसा पहले था। तो उसके चलते हुए ये सेंटर से नई दिल्ली में मिलने आए। ना ही प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ना ही मेंस के लिए। Farmer to observe save democracy day, यहाँ पर क्या हुआ है देखिए, सेंटर हमारे तीन कानून लेके आया है किसान के, और अभी भी हरियाणा के पंजाब के किसान जो है प्रोटेस्ट करने में लगे हुए हैं। सबसे मेन मुद्दा है एमएसपी को लेकर। एक तो एमएसपी के लिए कोई स्टेचुरी कानून नहीं है, कोई लीगल कानून नहीं है। सरकार कहती है एमएसपी देंगे, बट सभी किसानों को मिल रही है ये तो है ही नहीं फिक्स, क्योंकि कोई स्टेचुरी बैकिंग ही नहीं है। दूसरा क्या है, प्राइवेट प्लेयर को भी अपनी मंडी वो लगा सकता है या किसानों से खरीद सकता है, ये दूसरा कानून है। सिंपल सी बात है, एक बार प्राइवेट प्लेयर उतर जाएंगे ना किसानों की फसल खरीदने में तो जियो जैसा हाल होगा। जियो ने कैसा किया था, एक साल पूरा फ्री कर दिया था अपनी मोनोपोली, ठीक है, अपनी मोनोपोली मतलब अपनी कितने यूजर जुड़ गए थे सोचो, फिर अपने बेसिस पर वो प्राइस रेगुलेट करके चल रहा है। फिर सभी कंट्रीज़ को वैसे ही, मतलब सभी कंपनीज को वैसे ही प्राइस रेगुलेट करने हैं। तो प्राइवेट प्लेयर, सभी किसान यही कह रहा है कि एक दो साल तो हमें फ़ायदा होगा, बट लॉन्ग टर्म में अगर प्राइवेट प्लेयर आ गए तो ऐसी ऐसी टर्म्स एंड कंडीशन रखेंगे। और सरकार कह रही है अगर प्राइवेट प्लेयर आ गया तो किसानों को वेराइट मतलब डाइवर्जन मिल जाएगा कि आप आ, सरकार को भी बेच सकते हो, प्राइवेट प्लेयर्स को भी बेच सकते हो। तो इसी के चलते हुए किसान अभी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर सेव डेमोक्रेसी डे उन्होंने प्रोटेस्ट किया, प्रीलिम्स के लिए भी नहीं है इंपॉर्टेंट, मेंस के लिए भी नहीं है इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आप कहोगे सर ये पढ़ा पढ़ाया क्यों जा रहा है फिर? ये एक्चुअल में जब मैं ये पढ़ाता हूँ तो आपको कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली आपके माइंड में ये सब चीज़ें जाती हैं, क्योंकि ये देखिए करंट की चीज़ें तो पढ़ानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसा नहीं है कि मैं स्किप नहीं कर सकता, बट इंटरव्यू में जब आप क्वेश्चन देते हो ना, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ये चीज़ें मिलती हैं आपसे, ठीक है, आप आंसर देने में सक्षम हो पाते हैं। चलिए ये वाला जो आर्टिकल है वो मेंस में भी पूछा जा सकता है, ये वाला न्यूज़ का, और प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चन बहुत सिंपल है कि man serving jail term in POCSO case, उसको अपने भाई की शादी अटेंड करने के लिए दिल्ली हाई कोर्ट ने परमिशन दे दी, ठीक है।
दिल्ली हाई कोर्ट में ये बंदा 10 सालों के लिए इसको जेल में करार दिया गया है, protection of children from sexual offence, और इसको अपने भाई की सेरेमनी के लिए, वेडिंग सेरेमनी के लिए जाने को अलाउ कर दिया गया। Okay, he is yet to serve 7 साल 8 महीने और जेल इसको काटनी है, फिर भी यहाँ पर वेडिंग में अलाउ कर दिया गया। बट वेडिंग में अलाउ करना नहीं करना वो अलग बात है, क्योंकि यार आर्टिकल 21 के अंतर्गत इन्होंने अपनी एप्लीकेशन दी है, तो सिंपल सी बात है दिल्ली हाई कोर्ट क्या कोई भी जज है वो मानता ही मानता है। बट बात ये आती है कि पोक्सो एक्ट के अंदर इस आदमी को अरेस्ट किया गया है, तो पोक्सो एक्ट को डिस्कस कर लेते हैं। पोक्सो एक्ट है क्या, प्रीलिम्स और मेंस के लिए दोनों ही महत्वपूर्ण है। नाउ सबसे पहले news, what is POCSO act, UPSC general studies paper 2, government laws for women अगर कभी भी आता है तो पोक्सो का नाम सबसे ऊपर रहेगा। पोक्सो आया 14 नवंबर 2012 को and specifically, specifically formulated to deal with offence including child sexual abuse and child pornography से यह डील करता है, राइट right? ये पहला ऐसा कानून है जो सेक्सुअल अब्यूज जो चिल्ड्रन के अगेंस्ट होता है उसके लिए पूरा स्ट्रॉन्ग लॉ लेके आया है। ओके, इस एक्ट में बहुत सारे प्रोविज़न हैं पोक्सो एक्ट के, राइट। दूसरा, बहुत सारे ये चाइल्ड फ्रेंडली भी है, यानी कि अगर किसी को आइडेंटिटी अपनी छुपानी है तो वो छुपा भी सकता है, ठीक है। चाइल्ड फ्रेंडली मैनर के है and by setting up special court, मतलब जो चिल्ड्रन के लिए, जो चिल्ड्रन के अगेंस्ट सेक्सुअल असोल्ट होता है उसके लिए अगर कोई देश में कानून है तो वो है पोक्सो एक्ट, ठीक है। अब पोक्सो एक्ट मैंने कहा 2012 में इसको बनाया गया था, तो इसमें सुधार भी किए गए, जैसे अलग अलग गाड़ियाँ ना, जैसे स्कॉर्पियो है, स्कॉर्पियो का मॉडल 2014 है जैसे, फिर वर्जन आते रहते हैं, अभी नया मॉडल 2021 में आने वाला है, ठीक है। तो वैसे ही जैसे गाड़ियों में सुधार किए जाते हैं ना, कभी 2014 का मॉडल होगा, स्कॉर्पियो ने 6-7 सालों से फिर लेके ही नहीं आई है, वो हल्का सा वर्जन लेके आती है कि कुछ कुछ चेंजेस, बट अब 2021 के स्कॉर्पियो जिसको भी खरीदनी है वो 2021 के लिए रुके रहो, ठीक है, जुलाई या अगस्त में लॉन्च हो जाएगी। तो जैसे गाड़ियों के मॉडल चेंज होते हैं वैसे ही कानून में भी मॉडल चेंज होते हैं, इसलिए मैं ये आपको बता रहा हूँ। What are the amendment made to act 2019 act, right. अब ये एक्ट इनहेंस कर रहा है punishment under various section of act including punishment for aggravated penetrative sexual assault, जहां पर भी पेनिट्रेशन से जुड़ा हुआ सेक्सुअल असॉल्ट है उसको ये डील करेगा, ठीक है। और यहाँ पर डेथ पेनाल्टी भी दी जा सकती है। तो आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा क्या पोक्सो एक्ट में डेथ पेनाल्टी दी जा सकती है, आपका आंसर होगा यस। जो पहले ऐसे चिल्ड्रन थे जिनके जो 16 साल की कम उम्र के हैं, अगर उनके साथ सेक्सुअल असॉल्ट हुआ तो जो पहले 10 साल की सज़ा दी जाती थी अब वो 20 साल कर दी गई है। मैं कहूँगा बहुत ही अच्छा स्ट्रिक्ट पनिशमेंट यहाँ पर दी जा रही है। चाइल्ड पोर्नोग्राफी को यहाँ पर भी काउंटर करने के लिए पहले क्या था, सिर्फ अगर आप कॉमर्शियल पर्पज़ के लिए चाइल्ड पोर्नोग्राफी यूज़ कर रहे हैं तो ये इलीगल था, राइट, ये इलीगल था।
और अब क्या होगा, सिर्फ आपके, आपका मतलब कोई एक्स पर्सन है, ठीक है, पोर्नोग्राफिक मटेरियल अगर वो स्टोर भी कर रहा है फिर भी उसको पनिशमेंट दी जाएगी, राइट। बहुत सारे वर्ड को भी, अ, जो है रिप्लेस किया गया। Violence during any natural calamity, पहले क्या हुआ था, कम्युनल और सेक्टेरियन वायलेंस इसको नाम दिया गया था, इस शब्द को हटा के violence during any natural calamity और सिमिलर सिचुएशन। कभी कभी क्या होता है, फ्लड आ जाता है, नेचुरल कैलेमिटी आ जाती है, तो इस दौरान भी सेक्सुअल असॉल्ट के केसेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, राइट। तो ये सब है, इस वर्ड को चेंज कर दिया गया। नाउ कुछ डाटा भी बता देते हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो 2016 इंडिकेट करता है कि नंबर ऑफ केसेस रजिस्टर्ड जो हुए हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े हैं। तो एक तरह से आप ये कह सकते हो कि डिक्लाइन तो नहीं हुए हैं केसेस, बट, अ, जो नंबर ऑफ पर्सन हैं वो रिपोर्ट करवा रहे हैं, ये एक अच्छी बात है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे सेक्सुअल असॉल्ट के केसेस होते हैं वो अनरिपोर्टेड रहते हैं, मतलब बताया ही नहीं जाता है। ओके, अ, तो बट एक और ये भी होता है कि डिले भी हो जाता है कभी-कभी, क्योंकि हमारे पास पर्टिकुलर जुडिशियल, अ, उतने प्रोसेस बहुत ज़्यादा डिले है हमारा, ठीक है, इस पर भी काम करना पड़ेगा हमें, पर अभी हमने पोक्सो कर लिया, ये पूछा जा सकता है। नाउ यहाँ पर है national highway authority of India, उन्होंने, अ, उड़ीसा गवर्नमेंट से एक परमिशन मांगी कि हम तीन सौ चौरासी किलोमीटर का एक हाईवे प्रोजेक्ट बना रहे हैं जो कि उड़ीसा को वेस्ट बंगाल के दीघा रीजन से कनेक्ट करेगा। ओके, मेजर हर्डल अभी यहाँ पर यही था कि यार इन्वायरमेंटल कंसर्न बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे थे। अ, रोड इनिशियली प्लान की गई थी, अ, जो इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया से, जैसे चिलिका से, बलुखंद्रा से, कोणार्क वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से, ठीक है। Some of the important olive ridley turtles nesting sites यहाँ पर हैं। तो पहले यहाँ पर ये किया गया था, बट अब इसको इस जगह से ना ले जाके डाइवर्ट करके बनाई जा रही है। तो मेन चीज़ आई है national, uh, highway authority of India, इसको डिस्कस कर लेते हैं। National highway authority of India UPSC general studies paper three infrastructure, energy, port और रोड्स में आएगा। National highway authority of India एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनी है। मतलब इसका मतलब क्या होता है कि कोई भी बिल गया लोकसभा में, फिर राज्यसभा में, फिर प्रेसिडेंट के पास साइन होके गया है। 1988 में ये बना था। और ministry of road and, road transport and highway, मतलब नितिन गडकरी जी इसके, अ, मिनिस्ट्री संभालते हैं यूनियन की। मैं बात करूं तो अगर कोई विजनरी आदमी है, अ, अभी हमारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में, तो नितिन गडकरी के जैसा कोई विजनरी आदमी नहीं है। आप उनके इंटरव्यू भी सुने, बहुत ज़्यादा टेक्निकल लॉजिकल बातें करते हैं, ऐसा नहीं कि पॉलिटिशियन की तरह बातें, बहुत ज़्यादा विजनरी आदमी है, ठीक है। अजीत डोभाल जैसे लोग, अ, नितिन गडकरी जी जैसे लोग, राइट। तो national highway authority of India, तो इनके अंदर ministry of road transport and highway है अभी, ओके। 1995 से इन्होंने काम करना अपना शुरू कर दिया। आप कहोगे 1988 में तो बना था, पर 1995 से ऐसा, ऐसा क्या हो गया जो 5-6 साल लग गए इसको काम करने में। होता है कभी-कभी चेयरमैन सेटअप करना पड़ता है, कभी कभी ऑफिसेज हैं, एग्ज़ाम करवाएंगे इनके तभी तो लोग हायर होंगे, तो टेबल, कुर्सी, चेयर ये सब रखने में हो जाते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे लोग यही सोचते हैं कि 1988 में सर बनी थी, इस काम शुरू किया 1995 में, ऐसा क्यों, ठीक है, यही रीज़न रहता है। ओके, और क्या है, the authority consist of full time chair chairman होता है और not more than five time members and four time full member who are appointed by the central government. मतलब एक चेयरपर्सन होगा, पाँच से ज़्यादा मेंबर नहीं हो सकते हैं, और ये सब अपॉइंट होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, राइट। तो इस न्यूज़ से पोक्सो प्रीलिम्स और मेंस दोनों पूछा जाएगा। इस न्यूज़ से आपका पूछा जाएगा प्रीलिम्स का क्वेश्चन। ओके, चलिए नाउ अब मैं आपसे पूछूंगा ओलिव रिडले टर्टल्स के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है, उनका आईयूसीएन स्टेटस आपको बताना है, ये दो तीन दिन पहले ही पढ़ाया था मैंने। ओके, चलिए नाउ देखिए ऑलिव रिडले टर्टल्स। अब मैंने कहा चलो आपको कमेंट बॉक्स में बताने को बोला है, बट कोई दिक्कत नहीं है, हम फिर से आज रिवाइज कर लेते हैं। ये माइग्रेटरी टर्टल्स स्पीसीज होती हैं जो भारत में आती हैं अलग अलग जगहों से विंटर सीजन में, ठीक है। They are known for their synchronise nesting, मतलब एक साथ ये मास नेस्टिंग करते हैं, तभी आ, इसको ये पॉपुलराइज है बहुत ज़्यादा। हैबिट क्या है, वार्म और ट्रॉपिकल वाटर में ये रहती हैं, ठीक है, इंडियन ओशन में आती हैं। अब सबसे ज़्यादा आपसे पूछा जाता है ऑलिव रिडले टर्टल्स के बारे में। देखिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए अगर मैं ह्यूमन की बात करूं तो बहुत ज़्यादा सेल्फिश भी है। अगर वो अगर टाइगर को बचा रहा है तो वो अपने लिए, क्योंकि उसको पता है अगर टाइगर एक्सटिंक्ट होंगे तो एट द एंड मैं एक्सटिंक्ट हो जाऊंगा। या हम कोई भी छोटी सी छोटी स्पीसीज बचा रहे हैं, आईयूसीएन स्टेटस में डाल रहे हैं, तो वो हम अपने लिए कर रहे हैं, वो किसी और के लिए नहीं कर रहे हैं। तो IUCN status olive ridley turtles का वल्नरेबल है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल फर्स्ट में है, साइट्स में अपेंडिक्स वन में है। तीन स्टेटस याद कर लें ऑलिव रिडले टर्टल्स, आपने कमेंट बॉक्स में बता दिया होगा इसको, ठीक है, बट फिर भी ये रिवीजन के लिए हमने फिर से आपको बता दिया। नाउ एडिटोरियल डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला एडिटोरियल, ना ही इस एडिटोरियल के नोट्स बनाने हैं प्रीलिम्स के लिए, ना ही मेंस के लिए। ऐसा क्या है एडिटोरियल में? गवर्नमेंट वही बोल रहा है कि कोविड नाइन्टीन के जो थर्ड वेव आएगी उसको कैसे रोकेगा, और धीरे धीरे हम रेस्टोरेंट भी खोल रहे हैं, जिम भी खोल रहे हैं, रिलीजियस सेंटर्स खोल रहे हैं, तो इस पर हल्का हल्का रिस्ट्रिक्शन अभी भी लगाना चाहिए, ऐसा पूरा बोला जा रहा है आर्टिकल में। अलग अलग राज्यों के बारे में चीज़ें दी गई हैं कि Maharashtra has expressed worry that there is noticeable rise in cases just a week. एक हफ्ते में जब से ये धीरे धीरे रेस्ट्रिक्शन खोलने लगे हैं, धीरे धीरे केसेस भी बढ़ने लगे हैं, तो कहीं ना कहीं पार्शियल रेस्ट्रिक्शन लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये कॉमन एक मैं कहूँगा जो पॉइंट हैं, ठीक है, जिनको अभी कुछ दिनों के लिए तो या कुछ महीनों के लिए तो अलाउ नहीं करना चाहिए। देखिए डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी तीन सी की बात की गई है, क्राउडेड प्लेसेस, क्लोज कॉन्टैक्ट और कॉन्फाइंड और इनक्लोज्ड स्पेसेस। तो आप भी ऐसी चीज़ें याद रखें कि W H O, world health organisation कहता है कि भीड़ भाड़ इलाके में दूर रहना है, क्लोज कॉन्टैक्ट किसी से नहीं रखना है, इनक्लोज्ड स्पेसेस रखने हैं, राइट।
चलिए ये तो एक कॉमन सी बात हो गई जो आप नॉर्मली वो देंगे, डायरेक्टली इस पर क्वेश्चन नहीं आएगा। ओके, न्यूजीलैंड जीत गई, आप लोगों को बुरा लग रहा होगा, ठीक है, इंडिया हार गई, बट जो क्रिकेट प्रेमी है उनको ही बुरा लगेगा, ठीक है, मुझे बुरा नहीं लगेगा क्योंकि मुझे क्रिकेट मैं देखता हूँ नहीं, ठीक है। आपको कि अरे बुरा तो लगना ही चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, सबकी अपनी पर्सनल व्यू है, राइट। चलिए तीसरा पॉइंट रूरल इकोनॉमी। आज मैंने इस पॉइंट को या इस रूरल इकोनॉमी, देखिए आप सबको पता है फर्स्ट वेव आई, सेकंड वेव आई, थर्ड वेव आ सकती है, बट अगर पार्शियल रेस्ट्रिक्शन अभी भी रखे गए तो थर्ड वेव को जो है कंटेन किया जा सकता है। बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात आती है, आज मैंने यहाँ पर जितने भी नेगेटिव पॉइंट है उसको कैसे सॉल्यूशन के बेसिस पे लिख सकते हैं वो डिस्कस की है। जैसे रूरल इकोनॉमी को किस तरह से आगे बढ़ाया जा सकता है। नेशनल एनएसओ का डाटा आता है, वो बोलता है कि इंडिया की जीडीपी डिक्लाइन हुई है बहुत ज़्यादा। क्यों हुई है? लॉकडाउन लगे थे, ठीक है, डिमांड सप्लाई का पूरा फॉर्मेशन ख़त्म हो चुका था, इकोनॉमिक जो ग्रोथ है वो 2019 से ही बहुत कम देखने को मिली है, राइट। तो उस समय रूरल इकोनॉमी, ग्रामीण क्षेत्र में एक बहुत सिंपल सी बात है कि यार एग्रीकल्चर एक की सेक्टर हुआ करता था, बट उसमें भी लोग आ गए। मनरेगा में अभी एक सॉल्यूशन है सरकार का कि मनरेगा चलाओ, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, इसमें 100 दिन का रोजगार दिया जाता है, ठीक है, तो इसको बढ़ाने की बात की गई है, 100 से 200 दिन कर दो, ठीक है, ऐसा बोला गया है। दूसरा वही जो नरेगा वाली मैं बात कर रहा हूँ, पहला पॉइंट तो यही है, बट ये सब नेगेटिव वे में दिखाए गए हैं। देखो हर एक पॉइंट डिस्कस करेंगे, तो मैं सॉल्यूशन की बात कर रहा हूँ। ओके नाउ देखिए यहाँ पर अगर बात करूँ, देखिए government has not yet increase the allocation this year for the, मतलब पैसा फंड रिलीज नहीं किया है, तो फंड रिलीज करना चाहिए। आपके लिए मैं कोई नेगेटिव पॉइंट है तो उसको पॉजिटिव पॉइंट के बेसिस पर आप कैसे लिखोगे। अभी कैश ट्रांसफर देना चाहिए ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को, ठीक है, वल्नरेबल ग्रुप्स को, तो कैश ट्रांसफर भी नहीं दिया गया है, तो एक सॉल्यूशन क्या होगा, कैश ट्रांसफर देना चाहिए, राइट। तीसरा, बहुत ज़्यादा पल्सेज ऑयल सीडी ग्रुप्स में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो इन्फ्लेशन हमें रोकना चाहिए। Inflation in pulses and oil seeds both of which are largely imported, जो बहुत ज़्यादा दूसरे देशों से हम खरीदते हैं उस पर महंगाई बढ़ रही है, ठीक है, जॉब लॉसेज हो रही हैं, इनकम डिक्लाइन हो रही है। आप सबको पता है 27 से लेके 32% लोगों की जॉब गई है, जिसमें महिलाएं ज़्यादा हैं और दोबारा उनकी जॉब नहीं लगी है, ठीक है। तो ये पूरा आर्टिकल है रूरल इकोनॉमी को किस तरह से रिवाइव कर सकते हैं। इसके अभी नोट्स नहीं बनाने क्योंकि आगे ये बहुत ज़्यादा आर्टिकल पब्लिश होंगे, एक साथ हम इस पर आंसर राइटिंग करेंगे, ठीक है। सिर्फ अभी ऊपर ऊपर पढ़ लो कि मनरेगा चलता है, जॉब लॉसेज हुई हैं, जो कॉमन से हैं, जो ग्राउंड रियलिटी आप देखते हो, उसके लिए नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। ओके, वैसे ही है अभी इंडिया और अफ्रीका की पॉलिसी की बात करेंगे। इंडिया और अफ्रीका का ट्रेड अभी हाल में ही डिक्लाइन हुआ है। सीआईआई ने कहा है, कॉन्फेडरेशन इंडियन इंडस्ट्री ने बोला है 2020-2021 में कि इंडिया का जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट है अफ्रीका के लिए अभी घटा है, क्योंकि इस दौरान जब कोविड की वेव आई थी तो हमने ज़्यादा फोकस किस पर किया था, ज़्यादा फोकस किया था नई दिल्ली ने यूनाइटेड किंगडम में, यूरोपियन यूनियन में, क्वाड पावर्स में, और नॉर्मली हमने अफ्रीका को यहाँ पर अटेंशन उतनी दे नहीं पाए हैं, राइट। तो इंडिया की इन्वेस्टमेंट भी अफ्रीका में घटी है। अब आप कहोगे ठीक है सर, एक डाटा मिल गया है हमें अफ्रीका और इंडिया के लिए, तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। कभी देखिए इंडिया और अफ्रीका के बारे में हमेशा पूछा जाएगा, तो आप ये रिसेंटली वाला डाटा यूज़ कर सकते हो 2020-2021 का, ये वाला यहाँ से डेटा याद कर लेना, ठीक है। किसने दिया है? सीआईआई ने दिया है। तो मैं सीआईआई के बारे में पहले बता देता हूँ, फिर उसके बाद बताऊंगा कि अफ्रीका और इंडिया की पॉलिसी में किस तरह से हमें सुधार लाना चाहिए। Okay, now CII Confederation of Indian Industries, UPSC general studies paper two में non government not for profit industry है और अठारह सौ पचानवे में बनी थी। हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है। जनरली ये क्या करती है कि जो इंडस्ट्री है, कंपटीशन वगैरह ये सब देखती है, कंड्यूसिव इन्वायरमेंट होना चाहिए कि भारत किस तरह से डेवलप करेगा, कोई भी ऐसी कंपनी है जो मोनोपोली दिखा रही है, ठीक है, तो उसको मॉनिटर करेगा, राइट। तो ये सब चीज़ें हैं। इसका होता हुआ सीआईआई ने ही अभी जो है डेटा दिया है। तो नाउ अब बात आती है कि इंडिया और अफ्रीका में देखिए, China China has successfully use the pandemic to expand its footprint by increasing the outflow of goods, ठीक है, वैक्सीन, गुड्स, वैक्सीन अभी चाइना ने सबसे ज़्यादा अभी कोविड नाइन्टीन का फ़ायदा उठाया, ठीक है, वैक्सीन डिप्लोमेसी देखने को मिली। और इसी दौरान कोविड नाइन्टीन में हमने ज़्यादा अटेंशन अफ्रीका को दे नहीं पाए थे, राइट। तो बात यह आती है कि हमें कहीं ना कहीं इंडिया और अफ्रीका की पॉलिसी में हमें ज़्यादा से ज़्यादा अब हेल्थ पे इन्वेस्ट करना है, स्पेस पे इन्वेस्ट करना है और डिजिटल टेक्नोलॉजी पे इन्वेस्ट करना है। देखिए as a individual level Africa की मैं बात करूं तो अगर अफ्रीका वाले अपने यहाँ कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं, ठीक है, अपने यहाँ कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं तो पर्सनली वो इंडिया को प्रेफर करते हैं एज़ कंपेयर टू चाइना। ऐसा क्यों? इसके पीछे भी रीज़न है। तो और इसके चलते हुए इंडिया को फ़ायदा भी उठाना चाहिए इस चीज़ का कि चाइना को ज़्यादा प्रेफर नहीं करती है अफ्रीकन गवर्नमेंट जितनी भी हैं। अब इसके पीछे रीज़न ये है कि अफ्रीका में कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है तो चाइना क्या करती है, चाइना प्रोजेक्ट ले लेती है। चाइना अपने यहीं से क्या करती है, लोगों को लेके आती है, मतलब चाइनीज़ लेबर लेके आएगी, वो काम करने वाले चाइना से ही लेकर आएगी, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएगी और चल देगी। बट भारत क्या करती है, भारत अपने यहाँ से लेबर नहीं लाती, भारत क्या करती है, वहीं अफ्रीका के लेबर्स को ही काम देती है। तो इसलिए वहाँ पर स्कूल डेवलप किया जाता है, एजुकेशन, हेल्थ, इन सब पे भारत खुल के खर्चा करती है, ठीक है, बट चाइना अपना प्रॉफिट सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेगी, अफ्रीका सरकार से पैसा लेगी और चल देगी। बट इंडिया की जो सरकार होगी वो वहीं के लोगों को रोजगार देके इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएगी, राइट। तो अभी पूरे आर्टिकल में तीन मुद्दे पर डिस्कस किया है कि भारत को कहीं ना कहीं हेल्थ, स्पेस और डिजिटल टेक्नोलॉजीज में अफ्रीका देश के साथ फिर से काम करना चाहिए और इन्वेस्टमेंट अपनी बढ़ानी चाहिए। ओके, चलिए नाउ क्या हम सही डायरेक्शन में हैं, इससे पता चलेगा क्योंकि ऑलरेडी हम इस पर आंसर राइटिंग कर चुके हैं। देखिए नया आर्टिकल क्या है, ओवर क्राउडिंग इन प्रिजन, मतलब जेलों में ओवर क्राउड, अगर 100 लोग हैं तो 250 बंदे घुसा रखे हैं। Has put several inmates at risk of COVID nineteen infection तो होगा ही होगा, अनहाइजीनिक कंडीशन भी देखने को मिल रही है, इवन डेथ भी हो जाती है प्रिजनर की। ओके, तो कोविड नाइन्टीन का सबसे बड़ा अभी इम्पैक्ट मैं कहूँगा माइग्रेंट वर्कर्स है, जो घरेलू हिंसा डोमेस्टिक वायलेंस विमेंस के लिए बड़ी है। ओके, जो सेक्स वर्कर्स हैं उनके लिए पर्टिकुलर स्कीम्स नहीं लाई गई है, ट्रांसजेंडर के लिए पर्टिकुलर स्कीम नहीं लाई गई है। तो ये सब कुछ कोविड नाइन्टीन या लॉकडाउन के पर्टिकुलर इंपैक्ट है, उस पर भी आंसर राइटिंग हम कर चुके हैं। और सबसे बड़ा जो नौवां पॉइंट या दसवां पॉइंट आप ऐड कर लो कि प्रिजनर में जो प्रिजन है उनमें ओवर क्राउडिंग बढ़ी है। ओके, तो हेल्थ केयर सिस्टम गवर्नमेंट में बहुत ज़्यादा बर्डन भी आया है। डेटा ये कहता है कि 12,715 inmates lodged in 11 section of Tihar jail alone against the lodging the capacity of 7425। मतलब 7000 लोग तिहाड़ जेल में होने चाहिए, बट उसके बदले कितने हैं, 12,000 है, सोचो, ठीक है। और 11,000 तो अंडर ट्रायल्स हैं। और सबसे बड़ा मुद्दा यार भारत का यही है, अंडर ट्रायल है। अंडर ट्रायल का मतलब बहुत सिंपल है, एक पर्सन ने किसी की जेब काटी, उसको सजा हो रही है सपोज 3 महीने की और 200 रुपये में वो छूट जा रहा है सपोज। बट अंडर ट्रायल में क्या होता है, जजेस के पास इतना, एडवोकेट के पास उतना टाइम नहीं है, जजेस के पास ये एप्लीकेशन जा नहीं रही है क्योंकि ऑलरेडी कितनी करोड़ों एप्लीकेशन पेंडिंग है। अब इस बंदे को जेल में डाल दिया जाएगा कि आपने जेब काट ली है, आप जेल में रहो। अब इस बंदे को खुद नहीं पता कि मेरी सिर्फ 200 रुपये में दे के मेरी बेल हो जाएगी, बट ये अंडर ट्रायल है, ये छः छः साल की सज़ा काटे हुए है। समझ में आ रहे हो कितनी ज़्यादा वर्स सिचुएशन है। जिस बंदे को पता है कि मैं 3 महीने में, उसको पता नहीं है, ठीक है, क्योंकि एडवोकेट बताएगा जब जज के पास ट्रायल होके जाएगा तब उसको सज़ा दी जाएगी कि 3 महीने और 200 रुपये का फ़ाइन दो, फिर छुट्टी ले लो घर पे। बट ये बंदा जो है छः छः साल सात सात साल जेल में ही रह रहा है। तो ऐसे 11,000 लोग हैं। अब ये सिर्फ मैं तिहाड़ जेल की बात कर रहा हूँ, पूरे इंडिया की बात है नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब इससे क्या होगा यार, जेल में हद से ज़्यादा लोग हैं, हद से ज़्यादा जो प्रिजनर्स हैं, तो आर्टिकल 21 सबसे पहले वॉयलेट होगा। पॉलिटिकल एंगल देखोगे तो फंडामेंटल राइट वॉयलेट होगा आर्टिकल 21 का। Over crowded jails are violation of human right, right.
पहला। दूसरा, बहुत सारे लोगों को एक तो फिजिकल मीटिंग करने ही नहीं दी जा रही है उनके फैमिली वालों से, ओके, और उनको पता कैसे चलेगा कि आपके लव्ड वंस जो जेल में हैं उनके साथ अनअवेयर हैं उनकी कंडीशन का। तीसरा पॉइंट क्या है, जम्मू एंड कश्मीर में तो वहाँ पर सिर्फ पंद्रह दिन में एक दिन वो अपने लोगों से बात करने को देते हैं। बहुत ज़्यादा मतलब ह्यूमन राइट का वायलेशन है पूरा कि आप अपने घर में पंद्रह दिन में से सिर्फ एक बार, मतलब महीने में आप सिर्फ दो बार कॉल कर सकते हो, ठीक है। ये सब इश्यू रहते हैं। बट क्या इस पूरे आर्टिकल में आपको ओवर क्राउडिंग इन प्रिजनर्स पूरा एक्सप्लेन किया है क्या? क्या आप सिर्फ ये आर्टिकल पढ़ के अपना आंसर राइटिंग कर सकते हैं क्या? बिल्कुल भी नहीं कर सकते। तो उसके लिए हम अपने नोट्स आपको शेयर करते हैं। देखिए आज है 25 जून, बट 14 मई को यानी कि करीबन करीबन 20 से 25 दिन पहले हम एक क्वेश्चन कर चुके हैं यूपीएससी मेंस का। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, discuss the need to relook at the imprisonment practices in India while explaining the significance of open prison system in India. ठीक है, तो ये सब चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। अब ये होता क्या है, अब जो वो प्रिजनर्स हैं ना, एक तो यार किस तरह से जेल में डाला जाता है, अंडर ट्रायल्स हैं। ओपन प्रिजन सिस्टम का क्या मतलब होता है, मतलब ये जो अभी जेल में पड़े हुए हैं ना लोग, जो प्रिजनर्स जेल में हैं, उनको कई कई दिनों तक बाहर नहीं निकाला जाता, उनके बाल नहीं काटे जाते हैं, हाइजीनिक कंडीशन है ही नहीं। ओपन प्रिजन सिस्टम से आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। ओपन प्रिजन सिस्टम का मतलब क्या होता है यार, कि उन प्रिजनर्स को आप डेली एक्टिविटीज़ में लगाओ, आप कोई स्किल दो, इसे कहते हैं ओपन प्रिजन सिस्टम। तो बहुत सारे लोग सोचते हैं कि क्वेश्चन कैसा आएगा सर, ऐसा आएगा क्वेश्चन कि इम्प्रिजमेंट प्रैक्टिसेस क्या है भारत में और ओपन प्रिजन सिस्टम को एक्सप्लेन करो। ठीक है, तो ये हम ढाई सौ शब्दों में कर चुके हैं। मैं स्ट्रक्चर भी देता हूँ आप लोगों को, और मैं ऑलरेडी जो हमारे पेड यूज़र अच्छी आंसर राइटिंग करते हैं वो भी आपको दिखाता हूँ। ये आंसर राइटिंग की है निर्मित ने, और ऐसे ही डेली के बेसिस पर हम आंसर राइटिंग आपको बताते हैं। तो आप अपना इंट्रोडक्शन किस तरह से शुरू करोगे, प्रिजनर स्टैटिस्टिक्स इंडिया रिपोर्ट 2019-2020 से, वहां पर आप कहोगे 67% लोग अंडर ट्रायल्स हैं, जो अभी मैं बात कर रहा था। देखो इन्होंने इसी का यूज़ करके बता दिया है, एक प्रॉपर अथॉरिटी देखें। प्रिजनर स्टैटिस्टिक्स इंडिया रिपोर्ट इन्होंने बताई है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आती है। हालांकि ये डायरेक्टली आपको इतना ज़्यादा इसमें एक्सप्लेन नहीं करना, बट फिर भी यहाँ पर बता दिया जाएगा। ओके, इन्होंने ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं किया है, ठीक है। इसमें एनसीआरबी का डाटा, डेटा कलेक्टर है, हेडक्वार्टर, इन सब में। अब कैसे किस तरह से इम्प्रिजमेंट प्रैक्टिसेस होती हैं, सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि अट्ठारह lakh inmates admitted in jail in 2019, ठीक है। नंबर ऑफ अंडर ट्रायल्स तीन लाख तीस हज़ार चार सौ सतासी लोग उसमें से अंडर ट्रायल्स हैं, ठीक है। Very large lump sum the budget for prisoners. अब सिंपल सी बात है यार, उनको खाना दो, नहाने के लिए साबुन दो, शैम्पू दो, ठीक है, इस पर सरकार का बहुत ज़्यादा पैसा खर्च भी होता है। शेड्यूल ट्राइब और आदिवासी तेरह परसेंट हैं, ठीक है, उस पर भी दिक्कत आती है। बहुत सारे लोगों को टॉर्चर किया जाता है, सेक्सुअल हरेसमेंट किया जाता है इवन, ठीक है। ये सिर्फ मैं फीमेल प्रिजनर में बात नहीं कर रहा हूँ, ये मेल प्रिजनर में भी सेक्सुअल असॉल्ट के बहुत सारे केसेस देखने को मिलते हैं। तो अंडर ट्रायल होंगे तो वो अपने फंडामेंटल राइट लूज करेंगे, right of liberty, freedom of movement, occupation and dignity, ये सब चीज़ें हैं। क्योंकि यार अंडर ट्रायल्स हैं तो क्या होगा, मतलब उनको तीन महीने में छूट जाना चाहिए, बट वो छः छः साल तक रह रहे हैं, राइट। ओपन प्रिजन सिस्टम क्या होता है? Rules of open prison less the promote major principle of punishment, ठीक है। तो यहाँ पर ओपन प्रिजन सिस्टम का मैं अभी डायरेक्टली आपको एक और कॉपी दिखाता हूँ जिसमें आप uh, अच्छे से देख सकते हैं। जैसे उनको स्किल देनी चाहिए, जैसे महाराष्ट्र गुजरात में क्या करते हैं, वहाँ पर चूड़ियाँ बनाना सिखाते हैं लोगों को, ठीक है। आपको चूड़ियाँ बनाना सिखाएंगे, बैंगल्स बनाना सिखाएंगे, ठीक है। और बहुत सारी ऐसी साउथ की ऐसी हैं जहाँ पर स्किल्स भी दी जाती हैं, ठीक है। स्किल्स मतलब शिक्षा भी दी जाती है उनको, एजुकेशन, फैक्ट्रीज वर्क कैसे करेंगे वो बताया जाता है, सिर्फ पत्थर ही नहीं तोड़वाए जाते हैं। तो ओपन प्रिजन सिस्टम का मतलब अगर आप कहेंगे, ओपन प्रिजन सिस्टम का मतलब मैं ये डायरेक्टली आपसे बोलूँगा कि ओपन प्रिजन सिस्टम में जो प्रिजनर्स हैं उनको किस तरह से नई नई स्किल देनी है, आ, खेल करवाने, गेम्स करवाने, इससे भाईचारा बढ़ता है, ठीक है। और जो ऐसी प्रवृत्ति है कि आगे क्राइम्स करें वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती हैं, राइट। नाउ एनसीबी ने अरेस्ट किया पाकिस्तान बेस्ड ड्रग रिंग को। Narcotics Control Bureau on Thursday arrested an allegedly key members of Pakistan based drug trafficking syndicate in connection with the recent seize of 56.5 kg of heroin. BSF के द्वारा छप्पन किलो की हीरोइन, ठीक है, पकड़ी गई। हीरोइन मतलब गांजा हीरोइन, ओके। नाउ रियल में अगर ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो ये पाउडर्ड फॉर्म ड्रग्स होगा, बट अगर मजाक की बात करें तो आपने हेरा फेरी देखी होगी, उसमें बोलते हैं गंजा हीरोइन, मतलब हीरोइन को गंजा करके उसको बेचने का क्या, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें चलती रहती हैं, बट हमारे लिए यहाँ पर प्रीलिम्स के लिए है important NCB, narcotics control bureau. Now narcotics control bureau UPSC prelims में पूछा जा सकता है। सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1986 में, narcotics drugs and psychotropic substances 1985 में ये एक्ट है, ठीक है। और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर काम करता है। आर्टिकल 47 भारतीय संविधान ये भी कहता है कि राज्य सरकारों को प्रोहिबिट करना चाहिए consumption except the medicinal purpose, मतलब अल्कोहल ड्रग्स इनका कंजम्पशन रोकना चाहिए। आ, ये डीपीएसपी के अंदर आता है, ठीक है। एक्ट को याद कर लेना, 1985 का एक्ट है। और ऑल ओवर इंडिया में जितने भी ड्रग्स ये सप्लाई हो रहे हैं इन सबको मॉनिटर कौन करेगा? एनसीबी। भारती सिंह को।
बहुत सारे ऐसे दीपिका पादुकोण, ये सब लोगों को एनसीबी ने ही पूछताछ के लिए बुलाया था। एनसीबी का हाल में ही एक बात करूं तो एनसीबी ने पहला डार्क नेट नारकोटिक्स ऑपरेटिव इसको अरेस्ट किया। डार्क नेट क्या होता है, मतलब नॉर्मली जो गूगल पर आप सर्च कर रहे हो वो तो चार परसेंट है, बट ऐसे जिसके लिए एक स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर चाहिए, स्पेसिफिक लैपटॉप चाहिए, ठीक है, तो मतलब जहाँ पर इलीगली आपने अगर मनी हेस्ट देखी है तो उस पर क्या होता है, इलीगली अगर आपको वेपन खरीदने हैं, ठीक है, चलो वेब सीरीज बहुत सारे लोगों ने नहीं देखी है, मैं नॉर्मली बताता हूँ। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इलीगली अगर वेपन खरीदने हैं, इलीगल ड्रग्स खरीदने हैं, तो ये डार्क नेट में खरीदते हैं, क्योंकि इसके लिए अलग से सॉफ्टवेयर जो नॉर्मल पर्सन जो नॉर्मल सर्फिंग कर रहा है उसको नहीं मिलेगा, राइट। तो narcotics drugs and psychotropic substances 1985 के एक्ट में पहला डार्क नेट में जो बेचे जा रहे थे ड्रग्स उनको भी पकड़ा, राइट। वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करूं तो रशिया एक्यूज कर रहा है यूके को कि वॉरशिप कन्फ्रंटेशन हुई थी कहां पर, अराउंड द ब्लैक सी, और ऐसी चलती रहती हैं, ठीक है, हर एक देशों में समुद्र में तो ऐसी लड़ाई चलती रहती है, बट ब्लैक सी के बारे में हम करेंगे अभी, बट उससे पहले थोड़ा सा और दिखा देता हूँ वर्ल्ड पेज का न्यूज़, ठीक है। Rajapaksa pardon sixteen political prisoner, political orient news है, हमारे बिल्कुल भी काम की नहीं है। Over seven fifty graves found at former Canada school में 750 ग्रेव्स देखने को मिली, ठीक है। Amid vaccine shortage Bhutan for mixing doses, जो भूटान में वैक्सीन शॉर्टेज देखने को मिली है। अभी भूटान बांग्लादेश यार ये सब किसके लिए रुके हैं, भारत के लिए, पर भारत का तो आप सबको पता ही है, खुद के यहाँ वैक्सीन नहीं है वो कैसे देंगे। अब वो इसके बदले फिर वो चाइना के लिए इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। रिलायंस अभी इन्वेस्ट कर रही है पिछहत्तर हज़ार करोड़ रुपए, सोचो, बैटरीज में, इलेक्ट्रोलाइजर में, फ्यूल सेल में, जामनगर में सेटअप होगा। तो ये पूरा आर्टिकल हमने देख लिया, बट एट द एंड जो सबसे प्रीलिम्स की इंपॉर्टेंट है वो डिस्कस कर लेते हैं। प्रीलिम्स 2021-2022 सबसे इंपॉर्टेंट है trick of countries sharing border with different sea. Caspian Sea के, अगर कोई बोलेगा कैस्पियन सी के अगल बगल कौन सी कंट्री है, आप कहोगे तारीख है। टी का मतलब Turkmenistan, Azerbaijan, Russia, Iran, Kazakhstan. अब ब्लैक सी आया था ना आज के न्यूज़पेपर में, तो डायरेक्टली अगर मैं इसको नहीं बताता तो आपसे डायरेक्टली पूछा जाता इनमें से कौन सी कंट्री ब्लैक सी को टच करती हैं। तो इसका जो है, जो ट्रिक है वो है गुरबट। क्या है? गुरबट। जी का मतलब जॉर्जिया, यू का मतलब यूक्रेन, आर का मतलब रशिया, दूसरे आर का मतलब रोमानिया, बी का मतलब बल्गेरिया और टी का मतलब टर्की। गुरबट जो है ब्लैक सी है, तो ब्लैक सी गुरबट, ब्लैक सी गुरबट। तो अब से ऐसा करना कि इन दोनों को सात नाम लेना, कैस्पियन सी तारीख, ठीक है, रेड सी में Daisy, Djibouti, Eritrea, Saudi Arabia, Sudan, Egypt, Yemen. Aral Sea, Aral Sea बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, जो हमारे एशिया को यूरोप से अलग करता है। अरल माउंटेन्स भी आपको देखने को मिलेंगे। Aral Sea UK, Uzbekistan, Kazakhstan. Aral Sea का क्या है? यूके है। Sea of Azov UR, Ukraine और रशिया। बाल्टिक सी की जो ट्रिक है वो है route Germany sell Poland and Finland, मतलब जर्मनी ने पोलैंड और फिनलैंड को बेच दिया। देखो कितनी तगड़ी ट्रिक है ये। Russia, Denmark, Germany.
तो ये ट्रिक आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये ट्रिक हमने शेयर कर दी है नोट्स में। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही करेंगे, बट उससे पहले आपके कमेंट्स देख लें ना। सबसे पहला है good afternoon sir, good afternoon एक हेलो सर, मैं आपका एनालिसिस देखता बहुत हेल्पफुल है, I am working, please sir सुबह जल्दी एनालिसिस लाइए प्लीज़। देखिए सुमित भारद्वाज जी, हम ट्राई यही करते हैं कि जल्दी से जल्दी ट्राई करें, ठीक है, लाने की। निरमा ने चुरा लिया आज का analysis. <laughs> Sir thanks for all your effort, love from Jaipur. Thank you Dev Chandel ji, आइए कभी उत्तराखंड भी आइए, ठीक है। ओ माय गॉड, आप पवनदीप के दोस्त हैं। आशीष आनंद जी, एनालिसिस को भी इतना ही प्यार दीजिए, ठीक है, और वोट कीजिए पवनदीप को भी। Thank you Vinay, thank you. Sunil Chand, nice point that MSP is also one of the reason, yes. Washing powder Nirma Nirma Nirma, बहुत मज़ा आता है सर जब आप हिंदू पढ़ाते हो। Thank you, thank you sir. पैंतीस थर्टी फाइव हॉक्स मतलब क्या होता है? ये तो पिक की वैरायटी है यार जिसको इंट्रोड्यूस करवाया गया था, ठीक है। किया निरमा सॉन्ग था सर, वाह मज़ा आ गया। Thank you Poonam, very nice song, good morning, thank you. चलिए आज की एंड कोड रखते हैं चाय, ठीक है।